बच्चों, जब एक उत्पादक किसी वस्तु का उत्पादन करता है तो वो उत्पादक उस वस्तु को बेचने के लिए प्रयास करता है एक बाजार को ढूँढने का। यानी कौन से ऐसे बाजार, कौन से ऐसे स्थान होंगे जहाँ वो स्वयं के द्वारा उत्पादित वस्तुओं का विक्रय कर सकेगा। कौन से ऐसे स्थान होंगे जहाँ उस उत्पादक के द्वारा उत्पादित वस्तु के क्रेता पाए जाएँगे। अब अर्थशास्त्र में जहाँ हमने मांग, पूर्ति, कीमत जैसे तत्वों का अध्ययन किया तो ये सभी तत्व जो हैं वो कहीं ना कहीं बाजार को प्रभावित करते हैं, या हम ये कह सकते हैं कि इन सभी तत्वों का बाजार से एक महत्वपूर्ण संबंध होता है। तो क्या है बाजार, कौन-कौन सी कौन-कौन सी विशेषताएँ इनमें पाई जाती हैं, क्या होते हैं इनके प्रकार, आज हम इन सब बातों का अध्ययन करेंगे। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि बाजार है क्या। बाजार की जब हम बात करते हैं तो बाजार का प्रयोग हम किसी ऐसे स्थान के लिए करते हैं जहां किसी भी वस्तु के बहुत सारे क्रेता और विक्रेता होते हैं और वो स्वयं के द्वारा उत्पादित वस्तु या फिर वो कहीं से क्रय करके उन वस्तुओं को उस स्थान पर उन वस्तुओं का क्रय और विक्रय करते हैं। बाजार के संबंध में जब हम बाजार के तत्वों का अध्ययन करते हैं तो कुछ ऐसे तत्व निकलकर हमारे सामने आते हैं जिनके बारे में हम यह कह सकते हैं कि ये बाजार की विशेषताएं हैं। यानी इन इन तत्वों का एक स्थान पर जब ये तत्व होते हैं तो उस स्थान को हम कह सकते हैं बाजार। तो अगर हम इसके सबसे पहले तत्व की बात करें तो वो होता है एक क्षेत्र, यानी एक ऐसा क्षेत्र जिसमें एक वस्तु के बहुत से क्रेता और विक्रेता फैले होते हैं और आपस में इनमें काफ़ी प्रतिस्पर्धा होती है, क्योंकि जहां पर बाजार है वहां प्रतियोगिता का होना निश्चित है। प्रत्येक विक्रेता जो होता है वो ज़्यादा से ज़्यादा अपने वस्तु को बेचना चाहता है, या हम कह सकते हैं कि वो अपनी उत्पादित वस्तुओं पर ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त करना चाहता है। तो ऐसे क्षेत्र में, ऐसा क्षेत्र जहां पर एक वस्तु के बहुत से क्रेता और विक्रेता हो और उनमें आपस में प्रतिस्पर्धा हो, बाजार के अंतर्गत कहलाएगा। दूसरा तत्व अगर हम इसमें बात करें तो इसमें वस्तु, यानी हम कह सकते हैं कि एक वस्तु, बाजार एक जो होता है वो केवल एक वस्तु का होता है, यानी अलग-अलग तरह की वस्तुओं के बाजारों को हम अलग-अलग वर्गीकृत कर सकते हैं। जैसे हम कह सकते हैं कि अनाज का जो बाजार है वो अलग है, कपड़े का जो बाजार है वो अलग है, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स का जो बाजार है वो अलग है। तो किसी स्पेसिफिक, किसी स्पेशल एक वस्तु का जो बाजार होता है वो एक ही वस्तु का होता है, और इस तरह के बहुत सारे अलग-अलग बाजार जो होते हैं क्षेत्र में वर्गीकृत रूप में पाए जाते हैं।
तीसरा, अगर हम इसके तत्व की बात करें तो हम देखते हैं कि क्रेता और विक्रेताओं की संख्या। तो बाजार में दोनों तत्वों का होना आवश्यक है। अगर क्रेता नहीं होगा, सिर्फ विक्रेता है, तो फिर वो स्थान बाजार नहीं कहलाएगा, या विक्रेता है तो है लेकिन कोई खरीदने वाला नहीं है तो भी वो स्थान बाजार नहीं कहलाएगा। तो क्रेता और विक्रेता दोनों का होना यहाँ पर आवश्यक है। और संख्या की यहाँ पर कोई बाउंडेशन नहीं है, कोई प्रतिबंध नहीं है, कितने भी क्रेता और कितने भी विक्रेता इस पूरे बाजार में हो सकते हैं। दूसरी बात, किसी भी विक्रेता की उस बाजार में उतरने की या अपने उत्पाद को वहाँ पर लाने की के लिए किसी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं होना चाहिए। तो ये एक ऐसे स्थान को दर्शाता है। अगले अगर हम इसके तत्व की बात करें तो वो है स्वतंत्र प्रतियोगिता, जिसे कि हमने पहले भी जाना कि अगर बाजार है, अगर उत्पादन हुआ है बाजार में, वो बिकने के लिए आया है, तो एक ही तरह की वस्तुएं के वस्तुओं के बहुत सारे उत्पादक या हम कह सकते हैं कि बहुत सारे विक्रेता होते हैं। तो प्रत्येक विक्रेता की जो कोशिश होती है, उसका प्रयास होता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अपनी वस्तुओं का उत्पादन करे, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी वस्तुओं का विक्रय वो बाजार में करे, क्योंकि जितना ज़्यादा वो विक्रय करेगा उतना ज़्यादा वो लाभ प्राप्त कर सकेगा। तो ऐसे अपने विक्रय को अधिकतम करने के लिए जो विक्रेता होते हैं उन सबके मध्य आपस में एक स्वतंत्र प्रतियोगिता जरूर होती है। अगले इसके तत्व की अगर हम बात करें तो देखते हैं कि एक मूल्य, यानी बाजार में ऐसा माना जाता है, ऐसी मान्यता है बाजार के तत्व की कि एक निश्चित समय में एक वस्तु का एक मूल्य ही पाया जाता है। यानी सभी विक्रेता जो होते हैं वो प्रतिस्पर्धा का सामना करने के लिए लगभग, अधिकतम भी हम कह सकते हैं, लेकिन लगभग उनका प्रयास रहता है कि जो मूल्य है उसको वो बराबर करके चलें। हालांकि मांग और पूर्ति के बारे में जब हमने अध्ययन किया तो हमने देखा था कि मांग और पूर्ति की शक्तियां ऐसी हैं जो कई बार कीमत को बहुतायत प्रभावित कर देती हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं से घूम फिर के जो बाजार की जब हम बात करते हैं तो एक वस्तु के लिए जब जो बाजार है उसकी कीमत फिर भी समान होने की संभावना यहाँ पर बनी रहती है। तो ये तो थी बाजार की विशेषताएं जिनके अंतर्गत हम किसी क्षेत्र को या किसी क्रय विक्रय का जो स्थान है उसको हम कह सकते हैं कि वो बाजार है। अब अगर हम इनके वर्गीकरण की बात करें तो बहुत ही विस्तृत इसका वर्गीकरण किया गया है, विभिन्न आधारों पर बाजार का वर्गीकरण किया गया है। तो सबसे पहले हम इसके वर्गीकरण को देखेंगे क्षेत्र के आधार पर। तो आइए देखते हैं क्षेत्र के आधार पर बाजार को कितने भागों में बांटा गया है। क्षेत्र की अगर हम बात करें तो क्षेत्र के आधार पर जो पहला बाजार होता है वो होता है स्थानीय बाजार, जिसे आप अपने गांव में देखते होंगे ना, एक छोटे से स्थान पर आ, कुछ वस्तुओं का क्रय विक्रय किया जाता है कुछ, और उसका जो समय होता है वो थोड़ा सा निश्चित होता है, दो चार घंटे के लिए होता है। जैसे सीधा सा उदाहरण है, आप देखते होंगे कि जो सब्जी का बाजार है वो कभी-कभी आपके गाँव में लगता है और उसका समय जो होता है वो सीमित होता है, जैसे वो तीन या चार बजे लगता है तो छः या सात बजे तक वो ख़त्म हो जाता है।
साथ ही हम ये कह सकते हैं कि जो दैनिक उपयोग की जो वस्तुओं का बाजार होता है, या फिर हम कह सकते हैं कि शीघ्र नष्ट होने वाली वस्तुओं का जो बाजार होता है, जैसे हम दूध, अंडा, फल, सब्जी, इन सब वस्तुओं के बाजार की बात करें तो ये सारे जो बाजार होते हैं वो स्थानीय बाजार के अंतर्गत आते हैं। दूसरा हम क्षेत्र के आधार पर बाजार की बात करें तो प्रादेशिक। अब नाम से स्पष्ट है, प्रादेशिक मतलब किसी प्रदेश विशेष का जो बाजार होता है, यानी उस प्रदेश में कोई ऐसी वस्तु फेमस होती है, किसी एक ऐसी वस्तु का उत्पादन बहुत अच्छा होता है। जैसे हम कह सकते हैं कि राजस्थान में चूड़ियों का बहुत अच्छा बाजार है क्योंकि वहाँ पे चूड़ियों की मांग है। पगड़ी, साफे, ये जो बाजार है ये राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, इन प्रांतों में अगर इनका बाजार देखा जाए तो काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पर प्रदेश की मांग के आधार पर ये जो बाजार होते हैं वो प्रादेशिक बाजार है। तीसरा हम क्षेत्र के आधार पर बाजार की जब मांग बात करते हैं तो हम देखते हैं राष्ट्रीय बाजार। अब ये नाम से स्पष्ट है कि पूरे राष्ट्र में ये बाजार फैले होते हैं। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनकी मांग किसी क्षेत्र या किसी प्रदेश में ना होकर पूरे राष्ट्र में होती है। जैसे हम अपने मूलभूत आवश्यकताओं की बात करें तो रोटी, कपड़ा और मकान, अगर मूलभूत आवश्यकताओं की बात करें तो अनाज की मांग, कपड़ों की मांग, मनोरंजन के जो साधन हैं उनकी मांग, ये पूरे राष्ट्र में बनी रहती है। तो इनके जो बाजार होते हैं वो राष्ट्रीय बाजार कहलाते हैं। अब क्षेत्र के आधार पर अगर हम चौथे बाजार की बात करें तो हम देखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार, जैसे यहाँ पे नाम से स्पष्ट हो रहा है कि दो राष्ट्रों के मध्य हो रहा है। जब हम अंतर्राष्ट्रीय बाजार की बात करते हैं तो यहाँ पर हम आयात और निर्यात जैसे शब्दों का प्रयोग करते हैं। जैसे हमारे देश में जिन वस्तुओं का उत्पादन नहीं हो रहा है उनको हम दूसरे देशों से आयात कर लेते हैं, और हमारे देश की कुछ ऐसी वस्तुएं जिनका अधिक मात्रा में हम उत्पादन कर ले रहे हैं, उनकी खपत हमारे देश में पर्याप्त मात्रा में हो जा रही है और अतिरिक्त भी है, तो हम अतिरिक्त आय प्राप्त करने के लिए, विदेशी आय प्राप्त करने के लिए हम उन वस्तुओं को विदेशों में, अन्य देशों में निर्यात कर देते हैं। तो ये जो दो राष्ट्रों के मध्य जो आयात निर्यात वाला व्यापार होता है वो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहलाता है। तो हमने देखा कि चार प्रकार के क्षेत्र के आधार पर बाजार होते हैं, स्थानीय बाजार, प्रादेशिक, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय। अब जो बाजार के वर्गीकरण का दूसरा आधार है, यानी कि समय के आधार पर बाजार का वर्गीकरण, ये हम देखेंगे। तो समय के आधार पर जब हम बाजार का वर्गीकरण देखते हैं तो पहला जो बाजार आता है वो है अति अल्पकालीन बाजार। अब जैसे कि नाम से स्पष्ट है अति अल्पकालीन, यानी कि इस बाजार में जो वस्तु को बेचने का जो समय होता है वो इतना सीमित, इतना कम होता है कि अचानक से अगर उसकी मांग बढ़ जाए तो इतना समय नहीं रहता है कि उसकी पूर्ति की जा सके। जैसे कोई दूध बेचने वाला है आपके गांव में, तो वो एक अंदाज़ा लगा लेता है कि दिन भर में सौ पैकेट दूध की खपत होती है एक एक दिन के बाजार में, तो वो एक दो घंटा के लिए अपना जो डेली नीड्स की उसकी जो दुकान है वो खोलता है, तो उसने अंदाज़ा लगा लिया है कि सौ पैकेट की खपत है तो वो सौ पैकेट लाता है। अब अचानक से मान लो तीस चालीस पैकेट की मांग बढ़ गई तो फिर वो शायद पूर्ति ना कर पाए, क्योंकि यहाँ पर समय जो होता है वो इतना सीमित होता है कि जल्दी से मांग के अनुरूप पूर्ति कर पाना बहुत मुश्किल होता है। एक्चुअली दैनिक चीज़ों का जो बाजार होता है, जैसे हमने देखा कि दूध, दही, फल, अंडा, सब्जी, इनका जो बाजार होता है वो अति अल्पकालीन बाजार ही कहलाता है। दूसरे अगर हम समय के आधार पर बाजार की बात करें तो अल्पकालीन बाजार, यानी कि जो अति अल्पकालीन बाजार होता है उससे थोड़ा सा एक स्टेप ऊपर, थोड़ा बहुत समय रहता है, या हम सीधे शब्दों में कह सकते हैं कि इनके पास एक छोटे से गोडाउन की ऐसी व्यवस्था होती है कि अगर थोड़ी बहुत मांग परिवर्तित हो जाए या मांग बढ़ जाए तो वो उसको आसानी से एडजस्ट कर सकते हैं या पूर्ति को वो मांग के अनुरूप बढ़ा सकते हैं। तो ये अल्पकालीन बाजार। तीसरा जो हम बात करते हैं वो है दीर्घकालीन बाजार। अब दीर्घकालीन यानी ज़्यादा समय, काफ़ी लंबा समय, तो इतना लंबा समय होता है कि इनके पास जो रेडी मटेरियल होता है वो पर्याप्त मात्रा में रहता है, जिसको वो पूर्ति के अनुरूप बढ़ा लेते हैं। जैसे हम देखते हैं कि सब्जियों का बाजार हालांकि शीघ्र नष्ट होने वाली वस्तुएं हैं, फिर भी आलू, प्याज कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको वो गोडाउन में स्टोर करके रखते हैं और काफ़ी लंबे समय तक उनका विक्रय करते हैं। वैसे ही अनाज का व्यापार, कपड़े का बाजार, वो भी लगभग दीर्घकालीन बाजार के अंतर्गत आता है, यानी कि आसानी से मांग के अनुरूप इनकी पूर्ति को एडजस्ट किया जा सकता है। अब अगर हम चौथे प्रकार की बात करें तो वो होता है अति दीर्घकालीन बाजार। अति दीर्घकाल मतलब इतना समय होता है कि वो किसी वस्तु का उत्पादन करने के लिए उत्पादन के साधनों को परिवर्तित कर दें, यानी कि उनमें कमियां वृद्धि कर दें, टेक्नोलॉजी में परिवर्तन कर दें, नई तकनीकों का उपयोग कर लें, नई विधियों का उपयोग कर लें, पर्याप्त समय होता है कि वो बहुत आसानी से अपनी वस्तुओं को उत्पादित करके फिर आराम से उसको बाजार में बेच सकते हैं। तो वो है वो है अति दीर्घकालीन बाजार। अभी हमने देखा समय के आधार पर बाजार का वर्गीकरण। अब अब जो हम देखेंगे वो है प्रतियोगिता के आधार पर बाजार का वर्गीकरण। तो प्रतियोगिता के आधार पर जब हम बाजार का वर्गीकरण करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर आती है पूर्ण प्रतियोगी बाजार।
आगे हम इसको और विस्तार से पढ़ेंगे कि प्रतियोगिता के आधार पर बाजार का वर्गीकरण किस प्रकार किया जाता है। फिलहाल यहाँ पर ये हम जान लें कि जब पूर्ण प्रतियोगिता वाला बाजार का अध्ययन जब हम करते हैं तो यहाँ पर किसी वस्तु के बहुत सारे क्रेता और विक्रेता पाए जाते हैं। यानी कि हम कह सकते हैं कि अपेक्षाकृत अन्य बाजारों के पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में क्रेता और विक्रेताओं की संख्या बहुत अधिक होती है। इनको बाजार की दशाओं का इतने अच्छे से ज्ञान होता है। प्रत्येक विक्रेता जो होता है वो ये जानता है कि मेरे पास जो उत्पादन है, मेरे पास जो वस्तु है, उसको मैं कहाँ बेच सकता हूँ, इसको खरीदने वाले क्रेता मुझे कहाँ मिलेंगे। तो इस तरह का उनको बाजार का ज्ञान होता है। और सबसे पहली बात तो ये है कि यहाँ पर प्रतियोगिता अच्छी खासी होती है। बहुत सारे जो विक्रेता होते हैं वो अपने जो उत्पाद हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा बेचने के लिए अच्छी खासी प्रतियोगिता आपस में करते हैं। दूसरा, अगर हम प्रतियोगिता के आधार आधार पर बाजार को देखें तो ये होता है अपूर्ण प्रतियोगी बाजार। अब पूर्ण प्रतियोगिता में जिन जिन चीज़ों को हमने देखा, अगर उनका अभाव अगर रह जाता है, जैसे क्रेताओं और विक्रेताओं की संख्या जिन बाजारों में कम होती है, जहां पर विक्रेताओं को बाजार की दशाओं का ज्ञान नहीं होता है, वो जो बाजार होते हैं वो अपूर्ण प्रतियोगी बाजार कहलाते हैं। यहाँ पर एक्चुअली क्रेताओं की संख्या भी कम होती है तो विक्रेता बहुत आसानी से अंदाजा नहीं लगा पाता कि जो उसका उत्पाद है वो किस किस क्षेत्र में बिकने के योग्य है या कहाँ कहाँ पर उसकी डिमांड ज़्यादा है। दूसरी बात कि यहाँ पर थोड़ा सा प्रतियोगिता का जो होता है वो अभाव पाया जाता है, क्योंकि यहाँ कीमत विभेद और वस्तु विभेद की बात जो है वो आ जाती है। तो ये अपूर्ण प्रतियोगिता के बाजार के अंतर्गत है। इसी प्रकार जब हम इसके तीसरे प्रकार की बात करते हैं तो ये हो जाता है एकाधिकार बाजार। अब क्योंकि हम प्रतियोगिता के आधार पर बाजार का वर्गीकरण कर रहे हैं तो हमने देखा कि पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में तो अच्छी खासी प्रतियोगिता होती है, अपूर्ण प्रतियोगिता बाजार में उसका अपोजिट हो जाता है और एकाधिकार जो है वो इन दोनों से बिल्कुल अलग, यानी कि किसी भी वस्तु का केवल एक ही विक्रेता होता है। क्रय या विक्रय की जो शक्तियां होती हैं, विक्रय की जाने वाली वस्तु के उत्पादन की, उसके विक्रय की, कीमत निर्धारण की जो शक्ति होती है वो केवल एक व्यक्ति के हाथ में सीमित होकर रह जाती है। वो अकेला ही व्यक्ति उस वस्तु का उत्पादन या अगर विक्रय करता है तो वही उस वस्तु की कीमत का निर्धारण करता है। तो प्रतियोगिता के आधार पर बाजार का ये तीसरा रूप है जिसे हम कहते हैं एकाधिकार बाजार। तो अभी हम देख रहे थे प्रतियोगिता के आधार पर बाजार।
अब हम देखते हैं इसका जो चौथा प्रकार है, यानी कि कार्य के आधार पर बाजार का वर्गीकरण किस प्रकार किया जाए। तो जब कार्य के आधार पर बाजार का वर्गीकरण हम करते हैं तो इसका सबसे पहला प्रकार यानी कि विशिष्ट बाजार आता है। अब जैसे कि नाम से ही स्पष्ट है, विशिष्ट यानी किसी एक विशेष प्रकार की वस्तु का बाजार होता है, जिसे हमने पहले भी देखा था कि सिर्फ अनाज का बाजार, जिसे हम कह सकते हैं अनाज मंडी, ये सिर्फ कपड़ों का बाजार। जैसे आप अपने क्षेत्र में देखते होंगे, अगर आप एक बहुल जनसंख्या वाले शहर में हैं तो आप देखते होंगे कि किसी क्षेत्र विशेष में ही पूरे कपड़े का व्यापार सीमित होकर रह जाता है। सोने चांदी का जो व्यापार है वो किसी अलग क्षेत्र विशेष में सीमित होकर रह जाता है। तो वो स्पेसिफिक यानी कि विशिष्ट वस्तु का बाजार होता है। दूसरे इसके टाइप की हम बात करें तो हम देखते हैं कि मिश्रित बाजार, यानी एक ऐसा बड़ा क्षेत्र होता है जिस जहां पर हम देखते हैं कि अनाज भी मिल जाता है थोड़े बहुत मात्रा में, कपड़ा भी मिल जाता है थोड़ी बहुत मात्रा में, फैंसी आइटम भी मिल जाते हैं, बर्तन भी मिल जाते हैं। जैसे हम सभी सिटी में हम सुनते होंगे, सभी राज्यों में भी सुनते होंगे कि गोल बाजार, सदर बाजार, इस तरह के जो नाम होते हैं वो हर क्षेत्र में, हर राज्य में पाए जाते हैं और यहाँ पर जो होते हैं मिश्रित बाजार पाए जाते हैं। इसी तरह हम अगले इसके टाइप का अध्ययन करते हैं तो हम देखते हैं कि नमूनों के द्वारा बाजार भी पाया जाता है। कुछ वस्तुएं ऐसी होती हैं जो मशीनरी या वेटेड वस्तुएं जो होती हैं जिन्हें पूरा का पूरा उठाकर हम बाजार में लाकर स्थापित करके बेच पाना थोड़ा सा असंभव होता है, तो वहाँ पर सिर्फ उसका एक स्पेसिमेन, एक नमूना लाकर रखा जाता है और नमूने के आधार पर जो क्रेता होता है वो उसको चेक करता है, देखता है और जिस नमूने को वो पसंद करता है, जिस वस्तु को वो पसंद करता है नमूने के आधार पर उसका वो ऑर्डर देकर उस वस्तु को वो क्रय कर सकता है। चौथे अगर हम इसके प्रकार की बात करें तो हम देखते हैं कि श्रेणियों के आधार पर अगर हम अनाज की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि अगर सिर्फ गेहूं की किस्म देखें तो कई किस्म का गेहूं, कई किस्म का चावल, कई तरह की दालें, तो अनाजों की भी कई श्रेणियां हैं। कपड़ों की अगर हम बात करते हैं तो सूती कपड़े, आ, उसके बाद फिर हम देखते हैं कि होजरी के कपड़े, सिंथेटिक कपड़े, सिल्क के कपड़े, ऐसे इनकी भी अलग-अलग श्रेणियां होती हैं। तो जो ये श्रेणियों के बाजार होते हैं उनमें जो क्रय विक्रय होता है वो उस वस्तु की श्रेणी के आधार पर अलग-अलग किया जाता है। तो ये तो बात थी हमारी कार्य के आधार पर बाजार के वर्गीकरण की। अब अगर हम वस्तु की प्रकृति के आधार पर, मतलब जिस वस्तु का विक्रय किया जा रहा है उसकी प्रकृति क्या है, कैसा नेचर है उसका, उसके आधार पर जब हम बाजार का वर्गीकरण करते हैं तो हम देखते हैं कि सबसे पहला जो है ये उपज या उत्पादित उपज के आधार पर हम कह सकते हैं, यानी कि जिस वस्तु का उपज हुआ, जिस वस्तु का उत्पादन उस क्षेत्र विशेष में होता है वहां पर वो उस वस्तु का बाजार बन जाता है। दूसरा हम इसकी बात करते हैं कि स्कंध बाजार, यानी इसके अंतर्गत हम किसी वस्तु का क्रय विक्रय ना करके स्कंधों का क्रय विक्रय करते हैं, जिसके अंतर्गत हम अंशों, प्रतिभूतियों को शामिल करते हैं। आपने सुना होगा बॉम्बे का जो स्टॉक एक्सचेंज है, वहाँ पर इस तरह के ही स्कंध और प्रतिभूतियों प्रतिभूतियों का हस्तांतरण, क्रय विक्रय किया जाता है। तीसरा अगर हम बाजार की बात करें तो धातुओं का बाजार, वस्तु की प्रकृति के आधार पर ये जो तीसरा प्रकार हम देख रहे हैं धातु, यानी कि किसी महँगी धातु के बाजार से इसका अर्थ है। या जैसे सोने चांदी के बाजार की हमने बात की, सोने चांदी या हीरो का जो बाजार होता है उसको हम इसके अंतर्गत शामिल करते हैं। तो ये अभी हमने जो बात की ये था हमारा वस्तु की प्रकृति के आधार पर बाजार। अब जो इसका अगला विभाजन है बाजार का वो हम देखते हैं जो कि वैधानिकता के आधार पर है। वैधानिकता के आधार पर अगर हम विभाजन की बात करें तो बाजार को दो भागों में बांटा गया है। पहला जो है वो उचित बाजार और दूसरा अवैध बाजार। उचित बाजार की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर बाजार की जो पूरी प्रक्रिया होती है, जो पूरी कार्यप्रणाली होती है, वो उसमें सरकारी हस्तक्षेप भी रहता है। और यहाँ पर जब किसी वस्तु का मूल्य निर्धारित किया जाता है तो वो बहुत अधिक नहीं होता और मूल्य निर्धारण में भी सरकार का हस्तक्षेप रहता है। दूसरे, जब हम अवैधानिक बाजार की बात करते हैं तो अवैधानिक बाजार या दूसरे शब्दों में हम इसे काला बाजारी भी कह सकते हैं। ये ऐसी वस्तुओं का बाजार होता है जिनके विक्रय पर कहीं ना कहीं प्रतिबंध भी रहता है, या हम कह सकते हैं कि ऐसी वस्तुओं का विक्रय होता है जो प्रतिबंधित तो नहीं है, लेकिन वहाँ पर सार्वजनिक हस्तक्षेप नहीं होता है और मूल्य निर्धारण की जो बात होती है वहाँ पर भी सार्वजनिक हस्तक्षेप का अभाव रहता है। तो यहाँ पर हमने विभिन्न आधारों पर बाजार के अलग-अलग स्वरूपों का अध्ययन किया। अब हम देखते हैं कि वास्तव में बाजार के रूप क्या हैं। बाजार के रूप की अगर हम बात करें तो इसे हम दो भागों में बांटकर ही इस पूरे बाजार का अध्ययन हम कर सकते हैं। सबसे पहला जो रूप है वो है पूर्ण प्रतियोगी बाजार और दूसरा जो है वो अपूर्ण प्रतियोगी बाजार और तीसरा जो है वो है एकाधिकार बाजार। तो जब हम पूर्ण प्रतियोगी बाजार का अध्ययन करते हैं तो जैसे कि एक शॉर्ट में पहले भी हमने देखा कि यहाँ पर जो है बाजार का क्षेत्र एक विस्तृत क्षेत्र होता है और बहुत सारे क्रेता विक्रेता बाजार में रहते हैं और वहाँ वस्तुओं के जो विक्रेता होते हैं उनमें आपस में अच्छा खासा कंपटीशन है, अच्छी खासी प्रतियोगिता वहाँ पर पाई जाती है। और अधिक अच्छे से इसके अर्थ को समझने के लिए आइए हम रॉबिन्सन की एक परिभाषा का अध्ययन करते हैं।
श्रीमती जॉन रॉबिन्सन के अनुसार पूर्ण प्रतियोगिता तब पाई जाती है जब प्रत्येक उत्पादक के लिए मांग पूर्णतया लोचदार होती है। इसका अर्थ है प्रथम विक्रेताओं की संख्या अधिक होती है, जिससे कि किसी एक विक्रेता या उत्पादक का उत्पादन उस वस्तु के कुल उत्पादन का एक बहुत थोड़ा ही भाग होता है तथा दूसरे सभी क्रेता प्रतियोगी विक्रेताओं के बीच चुनाव करने की दृष्टि से समान होते हैं, जिससे बाज़ार पूर्ण हो जाता है।
तो आपने देखा कि रॉबिन्सन ने भी ये माना है कि जो पूर्ण प्रतियोगी बाजार होते हैं उनका जो क्षेत्र होता है वो काफ़ी विस्तृत और व्यापक होता है और बहुत सारे क्रेता विक्रेताओं के साथ एक अच्छे खासी प्रतियोगिता का निर्माण इस बाजार में होता है। अब अगर हम इन पूर्ण प्रतियोगी बाजार की दशाओं की बात करें कि कैसे होते हैं ये पूर्ण प्रतियोगी बाजार, तो इनका एक विस्तृत अध्ययन हम करेंगे। तो हम सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर क्रेता और विक्रेताओं की संख्या बहुत अधिक होती है। तो जैसे कि हमने पहले भी देखा कि एक ही प्रकार की वस्तु के बहुत सारे उत्पादक होते हैं। जैसे कि अगर हम एक एग्जाम्पल देखें तो हम देखते हैं कि मोबाइल फ़ोन अगर हम यूज़ करते हैं तो हम देखते होंगे कि हम काम तो एक ही तरह का कर रहे हैं मोबाइल से, चीज़ तो वो एक ही है, लेकिन कितनी सारी कंपनियाँ मोबाइल फ़ोन के उत्पादन में लगी हुई हैं। बिल्कुल इसी तरह अगर हम इलेक्ट्रॉनिक वस्तुओं के साथ, इलेक्ट्रॉनिक जो सामान है उनके उत्पादन की बात करें तो अगर हम एक एलईडी की बात करें, हम एसी की बात करें, तो हम देखते हैं कि काम तो उनका एक ही रहता है, लेकिन कितनी सारी कंपनियां, कितने सारे जो प्रोड्यूसर हैं, उत्पादक हैं, उनके उत्पादन में लगे हुए हैं। तो बाजार भी एक ऐसा ही विस्तृत क्षेत्र होता है जहां पर किसी वस्तु के बहुत सारे जो विक्रेता होते हैं वो वहां पर पाए जाते हैं और इनके साथ-साथ सिर्फ विक्रेता ही नहीं बल्कि क्रेताओं की संख्या भी बहुत अधिक होती है। अब जाहिर सी बात है क्योंकि क्रेता अधिक होंगे तभी ज़्यादा से ज़्यादा विक्रेता उस फील्ड में आएंगे। दूसरी जब हम बात करते हैं इसके स्वरूप की तो हम देखते हैं, दशाओं की, तो हम देखते हैं कि जो वस्तु का जहाँ जो उत्पादन होता है वो समरूप होती है, यानी पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में ये मान्यताएं भी हम कह सकते हैं कि ऐसी मान्यता है कि पूर्ण प्रतियोगी बाजार में जिन वस्तु का विक्रय किया जाता है वो रूप रंग में लगभग समान होती है, यानी कि एक जैसी होती है। जैसे हमने देखा कि अनाज का बाजार है तो वहाँ पर सभी जो सभी अनाज ही होंगे, दाल चावल गेहूं इस तरह की वस्तु होंगी। कपड़े का बाजार है तो सभी विक्रेता जो होंगे वो सिर्फ कपड़े का ही विक्रय करेंगे। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि वस्तुओं में समरूपता होती है। तीसरी दशाओं की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम देखते हैं कि फर्म में प्रवेश करना, यानी बाजार में आना किसी उत्पादक का या किसी विक्रेता का, या फिर बाजार छोड़कर जाना, यानी कि अपने प्रोडक्ट्स को मार्केट में नहीं बेचना, इस पर जो निर्णय लेने की स्वतंत्रता होती है उस पर वो प्रत्येक उत्पादक, प्रत्येक विक्रेता को होती है, उस पर किसी भी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं होता है।
अगली इसकी दशाओं की हम बात करें तो हम देखते हैं कि जो क्रेता विक्रेता जो होते हैं उनको बाजार की दशाओं का पूरा ज्ञान रहता है। जैसे कि पहले भी हमने देखा, ये इसका एक महत्वपूर्ण इसकी दशा है कि वही स्थान पूर्ण प्रतियोगिता बाजार कहलाता है जहां पर जो विक्रेता होता है उसको इस बात का बहुत अच्छे से ज्ञान होता है कि जिस सामान का उसने उत्पादन किया है या फिर वो कहीं और से लेकर उसको बेचने के लिए आया है, उसके जो क्रेता हैं वो कहाँ पर पाए जाएंगे, किस स्थान पर पाए जाएंगे। दूसरी बात, उसको ये भी जानकारी रहती है कि वास्तव में उस समय जो क्रेता हैं उनकी डिमांड क्या है, वो किस तरह की वस्तुओं को यूज़ करना पसंद करते हैं। तो इस तरह का जो ज्ञान होता है वो प्रत्येक विक्रेता को पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में रहता है। दूसरी जब हम बात करते हैं इसकी अगली दशा की, तो हम यहाँ पर देखते हैं कि उत्पादन के जो साधन होते हैं वो पूर्ण गतिशील होते हैं, यानी कि पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में जो उत्पादन के साधन होते हैं उनमें गतिशीलता इतनी अधिक पाई जाती है कि वो आसानी से एक व्यवसाय को छोड़ के दूसरे व्यवसाय में शिफ्ट हो सकते हैं, जा सकते हैं। अगली अगर हम इसकी दशा की बात करें तो हम देखते हैं कि यहाँ पर विक्रय और परिवहन लागतों का अभाव पाया जाता है, यानी कि इसके पहले ही वस्तुओं का विक्रय उत्पादित करके ही वस्तुओं का विक्रय डायरेक्ट कर दिया जाता है, कहीं अन्य स्थान पर ले जाकर विक्रय या परिवहन लागत की यहाँ पर आवश्यकता उसमें जोड़ने की, उसके मूल्य में, वस्तु के मूल्य में जोड़ने की जरूरत नहीं पड़ती। तो आइए अब देखते हैं कि अपूर्ण प्रतियोगी बाजार क्या है। हमने पूर्ण प्रतियोगी प्रतियोगी बाजार में बाजार की जिन दशाओं का अध्ययन किया उसको अगर हम अपोजिट करते हैं लगभग, तो कहीं ना कहीं वो अपूर्ण प्रतियोगी बाजार का रूप ले लेता है। जैसे पूर्ण प्रतियोगी बाजार में हमने देखा कि क्रेताओं और विक्रेताओं की संख्या बहुत अधिक होती है, तो हम ये कह सकते हैं कि अपूर्ण प्रतियोगी बाजार में क्रेताओं और विक्रेताओं की संख्या अपेक्षाकृत कम होती है। दूसरी हम इसकी दशा की बात कर सकते हैं कि जैसे हमने देखा कि पूर्ण प्रतियोगी बाजार में जो वस्तु होती है वो समरूप होती है, लेकिन अपूर्ण प्रतियोगी बाजार में जो वस्तु होती हैं उनके गुणों में भिन्नता पाई जाती है, समरूपता नहीं पाई जाती, थोड़ा बहुत अंतर पाया जाता है। तीसरी हम इसकी दशा की जब बात करते हैं तो हम देखते हैं कि मूल्यों में अंतर रहता है। पूर्ण प्रतियोगी बाजार में हमने देखा कि वस्तुओं का मूल्य हालांकि मांग और पूर्ति की शक्तियों के कारण थोड़ा सा फ्लैक्चुएट होता है, लेकिन कहीं ना कहीं वो घूम फिर कर समान आने की कोशिश करता है। लेकिन जब हम अपूर्ण प्रतियोगी बाजार की बात करते हैं तो यहाँ कीमतों में काफ़ी भिन्नताएं पाई जाती हैं। वैसे ही हम अगली दशा की बात करें तो यहाँ पे देखते हैं कि परिवहन लागत जो है वो इसमें जुड़ी हुई होती है। जैसे कि हमने पूर्ण प्रतियोगी बाजार में देखा कि जो विक्रय लागत और परिवहन लागत का उसमें अभाव पाया जाता है, यानी जहां वस्तु उत्पादित हुई लगभग वहीं बेची गई, लेकिन यहाँ पर जो वस्तुएं होती हैं जिनका विक्रय होता है उनके मूल्य में परिवहन लागत और विक्रय लागत भी जुड़ी हुई होती है।
अब अगली दशा की हम बात करें तो हम देखते हैं कि यहाँ पर जो विज्ञापन व्यय होते हैं वो भी जुड़े हुए होते हैं, क्योंकि पूर्ण प्रतियोगिता में हमने देखा कि विक्रय को तो हमने इंक्लूड किया ही नहीं वस्तु के मूल्य में। अगर विक्रय की बात आती तो विज्ञापन भी उसमें जुड़ता, क्योंकि हमको अपने विक्रय को बढ़ाने के लिए विज्ञापन का सहारा लेना पड़ता है। तो क्योंकि वहाँ विक्रय की बात नहीं आई तो विज्ञापन भी नहीं आया। लेकिन यहाँ पर क्योंकि हम विक्रय लागत और परिवहन लागत को शामिल कर रहे हैं तो साथ ही साथ हमको यहाँ पर विज्ञापन व्यय को भी शामिल करना पड़ेगा।